हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। तो आज मैं बात करने वाला हूं bsc 1st year के botany के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में, साथ में इनके आंसर भी मैं आपको यहीं पे करवाऊंगा। तो या तो आप अपने बुक ले लीजिए या फिर अपनी रफ ले लीजिए और इन क्वेश्चनों को जो है ज़रूर लिख लीजिएगा। मैं आपको बता दूं, एक तारीख से आपकी क्लासेज स्टार्ट हो जाएगी bsc 1st year वालों की। अभी जो है मैं सभी विद्यार्थियों को इंपॉर्टेंट पेपर बता रहा हूं, भाई आपके पेपर किस टाइप से आते हैं, एग्जाम में पेपर किस टाइप से पूछे जाते हैं, ठीक है, वो पेपर बता रहा हूं। और जो है मैंने आपको zoology का पेपर बता दिया, botany का पेपर बता दिया एंड inorganic chemistry का पेपर डाला, डाल दिया है चैनल पे। अब रहा organic chemistry and physical chemistry, तो उनके भी मैं जल्द ही डाल दूंगा। एक बार क्या है अपनी नज़र से निकाल लेना है कि यार अपना पेपर किस टाइप से आता है एग्जाम में, ठीक है। इतना करने के बाद में आपको क्लासेज एक तारीख से मिल जाएंगी और चार क्लासेज तो मैंने करवा दी भाई, उनमें सिलेबस भी बता रखा है, तो उन सिलेबस को क्लियर कर लेना। अब काफ़ी स्टूडेंट पूछते हैं कि सर 2022 का नया सिलेबस क्या है, तो मैं आपको बता दूं कि यूनिवर्सिटी ने सिलेबस चेंज नहीं किया है और कोई कोई यूनिवर्सिटी होगी जिन्होंने सिलेबस चेंज कर दिया तो उनका अभी मेरे को कंफर्म नहीं है। वह जैसे ही कंफर्म सिलेबस आ जाता है मैं आपको जरूर डाल दूंगा। इस वजह से मैं अभी पुराने सिलेबस के आधार पर ही आपको बता रहा हूँ। परंतु मैं जो बता रहा हूँ, देखिए सिलेबस कितना भी चेंज हो आपको ये तो है नहीं कि भाई ज़्यादा चेंजेस नहीं होगा, लगभग सेम होगा, कोई परेशानी नहीं है आपको, सिर्फ उसमें से सिलेबस काटा जाएगा। तो ये तो है कि फर्स्ट चैप्टर तो आपका बिल्कुल उठाया नहीं जाएगा, तो मैं आपको फर्स्ट चैप्टर यहाँ पर करवा रहा हूँ। अब फर्स्ट चैप्टर के मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाला हूँ botany के। आज जो आपकी सब्जेक्ट है फर्स्ट, आपको पता है आपकी botany की तीन बुक होती है फर्स्ट ईयर में, एक होती है पेपर फर्स्ट, पेपर सेकंड और पेपर थर्ड। तो फर्स्ट बुक है अपनी cell biology, genetics and plant breeding, अर्थात कोशिका विज्ञान, आनुवंशिकी एवं पादप प्रजनन, ये आपकी फर्स्ट बुक है। और काफ़ी विद्यार्थी बोलते हैं कि सर बीएससी इंग्लिश में होती है, हिंदी में आप हिंदी मीडियम में पेपर बताते हो, तो मैं आपको बता दूं कि भाई बीएससी हिंदी मीडियम में भी होती है, इंग्लिश मीडियम में भी होती है। आपको जो लैंग्वेज, लैंग्वेज होती है जो आपको सेलेक्ट करनी पड़ती है, ठीक है। अब मैं क्वेश्चन आपको करवा रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर वन। इन क्वेश्चनों को के आधार पर आप देख सकते हैं कि आपके जो चैप्टर हैं किस टाइप के होंगे, ज़्यादा हार्ड नहीं है। नॉर्मल आप दो तीन महीने लास्ट में पढ़ाई करके जो है अपनी पेपर को जो क्लियर कर सकते हो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन है आपका कि निम्न के संक्षेप में उत्तर दीजिए और प्रत्येक के बीस शब्दों से अधिक नहीं हो, आ, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन आता है। देखिए 2018 में एक क्वेश्चन आया है और यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान में ये क्वेश्चन आया था। वैसी बात नहीं है कि मैं यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान का ही करवा रहा हूँ, प्रत्येक यूनिवर्सिटी का है, लगभग सभी में ये क्वेश्चन मिलेगा, ठीक है। तो आपको जो है यहाँ पर मैं बता दूं, पहला क्वेश्चन यहाँ पर एग्जाम में आया हुआ है ये क्वेश्चन, और इस टाइप से ही वहाँ पे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। जिस टाइप से यहाँ पर क्वेश्चन है ना, वैसे की वैसे पुटअप क्वेश्चन वहाँ पे होते हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर वन है आपका, उसका ए देखिए यहाँ पर है ओमिन्स सेल्यूला ई कैलुला, अर्थात नई कोशिकाएं, ठीक है, नई कोशिकाएं पूर्व स्थित जीवित कोशिकाओं से बनती है, इस कथन को कहने वाले वैज्ञानिक का नाम है। आपको पता होगा कि नई कोशिकाएं पूर्व स्थित जीवित कोशिकाओं से बनती है, इस कथन को कहने वाले आपके वैज्ञानिक थे के नेगली। किसने कहा था? के नेगली आपके एक वैज्ञानिक थे जिन्होंने यह सिद्धांत या फिर यह जो नियम दिया था कि नई कोशिकाएं पूर्व स्थित जीवित कोशिकाओं से बनती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके फर्स्ट का बी की प्लाज्मा कला के आंतरिक प्रोटीन होते हैं। प्लाज्मा कला के आंतरिक प्रोटीन आंतर प्रोटीन होते हैं। क्या होते हैं? प्लाज्मा कला में जो आंतरिक प्रोटीन होते हैं उन्हें आंतर प्रोटीन कहते हैं या फिर वो आंतर प्रोटीन होते हैं। नेक्स्ट है आपका कि माइटोकॉन्ड्रिया के एफ वन कण कहलाते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया के जो एफ वन कण होते हैं वो क्या कहलाते हैं? प्रारंभिक कण कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? प्रारंभिक कण जो है कहलाते हैं। आगे है आपका डी, गोल्जी उपकरण का कार्य। गोल्जी उपकरण का कार्य होता है स्त्रवण। क्या होता है? गोल्जी उपकरण का कार्य स्त्रवण होता है। और एक बात मैं आपको और बता दूं कि आप अपने YouTube channel science foundation को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर आल दबा लेना, क्योंकि यहाँ पर जो है मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डालता हूँ, आपको क्लासेज भी मिलेंगी। दूसरी बात क्या है कि आपको पुरानी क्लासेज मिलेंगी प्लेलिस्ट में, उन क्लासों को जरूर ले लेना, ठीक है। फिर नहीं तो अपन स्टार्ट करेंगे, सिलेबस ज़्यादा चेंज नहीं होगा। हाइड्रोजन परोक्साइड उपापचय कोशिकाओं में होता है। क्या होता है? परोक्सिसोम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, बैक्टीरिया का गुणसूत्र एक सूत्रीय होता है। बैक्टीरिया का जो गुणसूत्र है वो कैसा होता है? एक सूत्रीय होता है। आपका नेक्स्ट है जी की क्रोमेटिड की संरचना इकाई है। क्रोमेटिड की संरचना इकाई क्या होती है? न्यूक्लियोसोम होती है। क्रोमेटिड जो होता है उसकी संरचनात्मक एक इकाई क्या होती है? वो होती है न्यूक्लियोसोम, न्यूक्लियोसोम होती है। नेक्स्ट है केंद्रक का विभाजन क्या कहलाता है? समसूत्री विभाजन कहलाता है। केंद्रक का विभाजन समसूत्री विभाजन। अब आपके तीन प्रोपेज चलती है, समसूत्री और अर्धसूत्री और असूत्री, ये तीन विभाजन चलते हैं। तीनों के ऊपर बढ़िया क्लासेज मिलेंगी आपको प्लेलिस्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अवस्था के दौरान सिनेप्टिनीमल सम्मिश्र दिखाई देता है। जाइगोनेम अवस्था, अवस्था जो होती है उसके दौरान सिनेप्टिनीमल सम्मिश्र दिखाई देता है। किस अवस्था के दौरान? जाइगोनेम अवस्था के दौरान। कार्नबर्ग का एंजाइम है। कार्नबर्ग का एंजाइम क्या है? डीएनए पॉलीमरेज है। कार्नबर्ग का एंजाइम क्या है? डीएनए पॉलीमरेज है। नेक्स्ट है न्यूक्लिक अम्ल फ्रेडरिक मिशर के द्वारा खोजे गए थे। जो न्यूक्लिक अम्ल होते हैं वो किसके द्वारा खोजे गए थे? फ्रेडरिक मिशर द्वारा खोजे गए थे। बीडल और टेटम की जो परिकल्पना थी वो थी एक जीन एक एंजाइम पर परिकल्पना थी। बीडल व टेटम दो वैज्ञानिक थे, इन्होंने एक परिकल्पना दी थी। कौन सी थी? एक जीन एक एंजाइम परिकल्पना दी थी। काफी इंपॉर्टेंट है, ये हर बार पूछा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मिराबिलिस जलापा के पुष्प का रंग, रंग का गुण, रंग का गुण अपूर्ण प्रभाविता का उदाहरण है। इसके अंदर जो रंग आता है उसका गुण किसका उदाहरण है? अपूर्ण प्रभाविता का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर देखिए कि मेंडल ने मीठी मटर पर संलग्न जीन्स से संबंधित गुणों का अध्ययन किया था, ये तो सभी को पता है, ठीक है, ये इसको बताने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट है आपका कि उच्च जीवों में कोशिका द्रव्य जीन्स कोशिका द्रव में पाए जाते हैं। यहाँ पर रिक्त स्थान जो आएगा उसमें कोशिका द्रव में पाए जाते हैं। उच्च जीवों में कोशिका द्रव्य जीन्स किसमें पाए जाते हैं? कोशिका द्रव में पाए जाते हैं। नेक्स्ट आपका कि हेट्रोसिस शब्द को प्रतिपादित करने वाले वैज्ञानिक कौन थे? तो वो थे जॉर्ज एच सूल और एडवर्ड एम ईस्ट थे, जिन्होंने हेट्रोसिस शब्द को प्रतिपादित किया था, ठीक है। नेक्स्ट है I R eight तथा टी एन फ़र्स्ट पादप की नई किस्में हैं, किसकी है? चावल की है, अच्छे से याद रखना। और एक और मैं अदर टॉपिक बता दूं आपको कि गोल्डन राइस किसे कहते हैं, क्या? G O L D A N, golden rice किसे कहते हैं, इसके बारे में आपको जो है कमेंट बॉक्स में बताना है कि आपको आता है या नहीं आता है। नहीं आता है तो मैं आपको जरूर बताऊंगा गोल्डन राइस किसे कहते हैं। नेक्स्ट चलते हैं, देखिए वैसे गोल्डन राइस उसे कहते हैं, मैं आपको बता दूं कि जो आ, आ, एक जीन से यदि वो क्या होता है, जैसे ट्रांस आरएनए पाया जाता है, ट्रांस आरएनए पाया जाता है, जिससे कि एक जीन में क्या होता है, आ, आ, इसके एमिनो वो सॉरी प्रोटीन की मात्रा बढ़ जाती है, जिससे कि उसका रंग पीला पड़ जाता है और इस वजह से वो क्या कहलाता है, गोल्डन राइस कहलाता है। और इसको बताऊंगा मैं आपको अच्छे से, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना आता है या नहीं आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्था कहाँ पे है? तो ये है नई दिल्ली के अंदर है, भारतीय कृषि अनुसंधान जो संस्था है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका सेकंड नंबर का क्वेश्चन कि निम्न के संक्षेप में आंसर आपको देने, ये 2017 में क्वेश्चन आया था। तो यह है केंद्रीय झिल्ली को केंद्रीय आवरण कहते हैं। केंद्रीय झिल्ली जो होती है उसको क्या कहते हैं? केंद्रीय आवरण कहते हैं। नेक्स्ट है आपका कि परोक्सीसोम में कौन सा एंजाइम पाया जाता है, परोक्सीसोम में कौन से एंजाइम पाए जाते हैं, ये आपका क्वेश्चन है। तो देखिए परोक्सीसोम में परोक्सीडेज पाया जाता है, कैटालेज पाया जाता है, डी एमिनो अम्ल ऑक्सीडेज पाया जाता है, यूरेट ऑक्सीडेज यहाँ पर पाया जाता है। नेक्स्ट आपका कि क्लोरोप्लास्ट में पाई जाने वाली प्लेट नुमा संरचना कहलाती है। क्लोरोप्लास्ट में पाई जाने वाली प्लेट नुमा संरचना ग्रेना यहाँ पर कहलाती है। वैसे ग्रेना फ्री फायर सब खेलते होंगे, ठीक है, ग्रेना नाम से याद रखना, क्लोरोप्लास्ट में पाई जाती है। नेक्स्ट है राइबोसोम। तो कमेंट बॉक्स में बताना कौन कौन जो है ये इस गेम को खेलते हैं, काफ़ी ट्रेंडिंग में चल रहा है गेम। नेक्स्ट है राइबोसोम प्रोटीन संश्लेषण में मुख्य भूमिका निभाते हैं। राइबोसोम प्रोटीन संश्लेषण के सभी को पता है, राइबोसोम जो होते हैं प्रोटीन संश्लेषण में मुख्य भूमिका निभाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका असूत्री विभाजन में पाया जाता है। निम्न श्रेणी कुछ शैवाल कवक प्रोटोजोआ में क्या पाया जाता है? असूत्री विभाजन किसमें पाया जाता है? शैवाल कवक और प्रोटोजोआ में असूत्री विभाजन पाया जाता है।
और समसूत्री विभाजन केंद्रक विभाजन के समय होता है, ठीक है। असूत्री शैवाल का प्रोटोजोम पाया जाता है, अर्धसूत्री जो है मनुष्य में भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीएनए का निर्माण कोशिका चक्र की एस फ़ेज़ अवस्था में होता है। डीएनए का निर्माण कब होता है? कोशिका चक्र की जो एस फ़ेज़ अवस्था आती है, कौन सी एस फ़ेज़ जो अवस्था आती है उसके अंदर डीएनए का निर्माण होता है, ठीक है। आगे है डीएनए का पूरा नाम भी मैं आपको बता दूं, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड जो है आप सभी को पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, बैक्टीरियल संयुग्मन के प्रयोग किनके द्वारा किए गए? टेटम तथा लीडर वर्ग के द्वारा क्या किए गए थे? लीडर वर्ग के द्वारा किए गए थे ये संयुग्मन के प्रयोग, बैक्टीरियल संयुग्मन के प्रयोग किए गए थे यहाँ पर टेटम तथा लीडर वर्ग के द्वारा। डीएनए के दो सूत्रों को जोड़ने वाले एंजाइम क्या कहलाते हैं? पॉलीन्यूक्लियोटाइड लाइगेज। डीएनए के दो सूत्रों को जोड़ने वाले एंजाइम क्या कहलाते हैं? पॉलीन्यूक्लियोटाइड लाइगेज कहलाते हैं। और मैं आपको बता दूं कि जो आपको बता दूं एक ये पॉलीन्यूक्लियोटाइड लाइगेज लाइगेज है, ठीक है। तो ये पॉलीन्यूक्लियोटाइड लाइगेज है, इसके ऊपर पर्सनली वीडियो मिलेगी डीएनए के ऊपर, तो आप उसको भी ले लेना, ठीक है, क्लासेस मिल जाएगी। और दूसरी बात, आपको इसकी पीडीएफ जो है कहाँ पे मिलेगी? पीडीएफ आपके टेलीग्राम ग्रुप में मिलेगी, टेलीग्राम पे जुड़ जाना, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। दूसरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देख लेना, इसमें नहीं मिल पाए तो उनमें मिल जाएगा। और ये क्वेश्चन है, काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है, यदि इनको याद कर लेना, क्लास को एक दो बार लोगे ना आप, वैसे ही याद हो जाएंगे, लिखने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। और ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों को जोड़ना, जिससे कि अपन एक तारीख से जो है क्लासेज स्टार्ट कर दें और आपकी क्लासेज ज़रूर स्टार्ट हो जाएगी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।